मैं अनीता का पती हूँ. वह रोज आपका एक वीडियो चलाती है, जिसमें आपका कोई संदेश होता है. आपकी दिमाग में क्या आता है, जिससे आप ग्यान के इन शब्दों को कहते हैं, यह कैसे दिमाग में आता है? इसके लिए कुछ प्रिष्ट भूमी की ज़रूरत है. ये एक सच्चाई है कि हमारे पास सबसे विक्सित, नियूरोलॉजिकल सिस्टम है. किसी कीडे मकोडे, पक्षी, जानवर, किसी की भी तुलना में. पर हमारी एक मनोवैग्यानिक प्रक्रिया भी है. आपकी मनोवैग्यानिक प्रक्रिया चाहे कुछ भी हो. आपके विचार और भावना है. सिर्फ इसलिए खटित हो रही है. क्योंकि आपने खास मातरा में जानकारियां इकठा की हैं, है न? अगर आप सोचते हैं कि वो अच्छी इंसान है, तो एक तरह का विचार. अगर आप सोचते हैं वो अच्छी नहीं है, तो दूसरी तरह का विचार. अरे आपको लगता है कि ये कोई और है. ये सारी जानकारी जो आपने इकठा की है, चाहे वो सही हो या अगलत, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। जिस तरह की जानकारी आपने इकठा की है, वो आपके विचारों और भावनाओं का धंग निर्धारित करती है, है ना? ये एक बात है, कि अगर आप इंसानों को समझा दें, कि उनकी मनोवैग्यानिक प्रक्रिया पूरी तरह उनका अपना नाटक है, इसका सचाई से कोई लेना देना नहीं है, कैसा है? आपकी मनोवैग्यानिक प्रक्रिया का यहां की सच्चाई से कोई वास्ता नहीं है यहां सौ लोग बैटे हो सकते हैं और हर कोई अपनी अलग मनोवैग्यानिक सिती में हो सकता है और वो सौ अलग-अलग दुनियाओं में हैं वो इस दुनिया में नहीं है तो मेरा दिमाग खाली है, इसमें कुछ नहीं है तो मैं इसी दुनिया में हूँ क्योंकि मैं सिर्फ इसी दुनिया में हूँ तो मैं हर चीज पर ध्यान देता हूँ मेरे दिमाग में कुछ नहीं चलता अगर मैं एक जगा बैठ जाओं तो कभी-कभी जब मैं छुटी लेता हूँ, तो अगर मैं खुद को पाँच दिन के लिए बंद कर लूँ, तो मेरे मन में एक भी विचार नहीं आता. मैं पढ़ता नहीं, टीवी नहीं देखता, लिखता नहीं, मैं कुछ नहीं करता, मैं खिड़गी से बाहर भी नहीं देखता, मेरे मन में एक भी विचार नहीं आता. क्योंकि मनों वैग्यानिक प्रक्रिया सिर्फ एक छोटा सा नाटक है, जो बस इसलिए इतना बड़ा हो गया है, क्योंकि आपने इस से अपनी पहचान इतनी ज्यादा जोड़ ली है. ऐसा होता है, लोग हमेशा मेरे पास आकर कहते हैं, सद्गुरु मैं ध्यान करना चाहता हूँ, पर मेरे दिमाग में विचार आते हैं. मैं पूछता हूँ, देखिए, मैं आपको दूसरी तरह का ध्यान सिखा दूँगा, जिससे आपका गुर्दा, आपका कलेजा, आपका दिल काम करना बंद कर देगा, आप सीखना चाहेंगे? नहीं, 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 तो आप सिर्फ अपने दिमाग का ही काम बंद करना चाहते हैं, क्यों? देखिए, जब आप बैठ कर ध्यान करते हैं, तो आपका गुर्दा, कलेजा, दिल, सब काम करते हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं है सिर्फ दिमाग के काम करने पर आपको दिक्कत है हाँ? ऐसा क्यों है? क्योंकि आपकी पहचान अपनी किड्नी के काम से इतनी जुड़ी हुई नहीं है, मगर अपनी विचार, प्रक्रिया और भावनाओं से आपकी पहचान बुरी तरह जुड़ी है आप उससे इतने जुड़े हुए हैं कि आपको लगता है कि आप खुद वही हैं और इसकी वज़े से जीवन का अनुभव इसके पीछे छुप गया है बताईए पिछले 24 घंटे में ऐसे कितने पल थे जब आपने विचारों से परे जाकर किसी चीज़ को देखा? अधिकांट्स लोगों के लिए एक भी पल ऐसा नहीं होता या कुछ लोगों के पास कुछ पल होते हैं मेरे अंदर बस कुछ पल विचार होते हैं बाकी समय तो मैं बस आकाश की तरह हैं बस मौझूद होता हूँ, सिर्फ जीवन अगर आप बस क्या आप जीवन है? हाँ मुझे ठीक से बताईए क्या आप वाकई जीवन है? हाँ हाँ, आप जीवन है, है न? मैं जीवन हूँ, इसलिए मेरा एक शरीर है मेरे पास विचार हैं, भावनाए हैं, मेरा घर है, मेरा ये, ये और नजाने कितनी चीज़े हैं सब साजो सामान मगर आप साजो सामान का अनुभव कर रहे हैं क्या आप रोज जीवन का अनुभव कर रहे हैं? आप अपने मनोवैग्यानिक नाटक को जीवन समझने की गलती कर रहे हैं, है न? आपका मनोवैग्यानिक नाटक, आपका नाटक है, शायद उसका निर्देशन बुरा है, पर देखे, जब इसका निर्देशन बुरा होता है, तो लोग कश्ट उठाते हैं, जब उसका निर्देशन अच्छा होता है, तो इसका आनन्द लेते हैं, है न? अलो? तो आपका मनोवैग्यानिक नाटक आपका अपना है, आप इसे चलने दें, इसमें कुछ गलत नहीं है, यह ऐसा है जैसे हमें खेल खेलना शुरू करते हैं, हमें टेनिस कोट में हैं, जहां गेंद को मार कर, आपको मज़ा आता है, आप गेंद को मारते हैं, आपको मज़ा आत है कुछ देर बाद आप रैकेट नीच रख कर चले जाते हैं है ना अभी इस खेल में आप रुक नहीं पा रहे हैं मान लीजिए आपने टेनिस खेलना शुरू किया और आप रुक नहीं पा रहे हैं 24 घंटे तो आप टेनिस से कैसा दुख पाएंगे अभी बस यही हो रहा है आपकी मनोवैग्यानिक प्रक्रिया बेलगाम हो गई है वो बस चलती ही जा रही है चलती ही जा रही है तो इसका आसान हल यह है किसे रोकने की कोशिश ना करें क्योंकि आप गुर्दे जिगर दिल या किसी और चीज को तो रोकने की कोशिश नहीं कर रहे हैं उसमें आपको वो कोई परिशानी नहीं है, बस आपको दिमाग के काम करने से परिशानी है, क्योंकि उससे आपकी पहचान है, आपने गलती से समझ लिया है कि आपके विचार आप है, है ना, हम्? आपके जो भी विचार है, आप सोचते हैं कि वो आप है, मगर आपके विचार एक खास सूच प्रस्राँ चाहरी जानकारी से ही आरा है। अब आप इसे अपने तरीके से पहचान कर कहते हैं, अरे ये अच्छा है और वो अच्छा बन जाता है, आप कहते हैं ये बुरा है और वो बुरा बन जाता है, आप कहते हैं ये भायानक है तो वो भायानक हो जाता है, ये आपका किया धरा है, मगर जानकारी बस बरस रही है औ जो भी आप इकठा करते हैं, वो आपका हो सकता है, पर वो आप नहीं हो सकते, है ना? हलो? मैं इसे अपनी कुर्सी कह सकता हूँ, पर अगर मैं कहूं कि ये मैं हूँ, तो आप सोचेंगे कि मैं पागल हो गया हूँ, है ना? फिलाल बस यही हुआ है. जो आप एकठा करते हैं, आप सोचने लगते हैं कि आप हैं, खोड़ा असान तरीके से समझाता हूँ. हमारा शरीर, ये शरीर, क्या आप ऐसे ही पैदा हुए थे? नहीं. नहीं. आप इतने से आये थे, और अब इतने हो गये हैं. ये कैसे हुआ? बस उस भोजन से, जो आपने खाया, है न? या फिर जिस धर्ती पर हम चल रहे हैं, वो भोजन बन गई, और अब वो ऐसी है. आपके और मेरे जैसे, अंगिनत लोग इस धर्ती पर आ चुके हैं. वो भी वो दिमान लोग थे. अब वो कहा हैं? वो सब अप मिट्टी की उपरी परत हैं. ये भी वही बनेगा. आया नहीं. जब तक कि आपके दोस्त, आपके वापस जिंदा हो जाने के डर से, आपको बहुत गहरा न दफना दें. वरना ये भी मिट्टी की उपरी परत बन जाएगा. ठीक है, हम आज नहीं मरना चाते, पर जाना तो है ही, है न? तो ये बस मिट्टी है, जो भोजन में बदल गई है. इस भोजन को खाकर, हमने इसे ये शरीर बना लिया. या ये सच है, कि ये शरीर भी समाई के साथ इकठा किया गया है? अलो? ऐसा है. जो आप इकठा करते हैं, वो आपका हो सकता है, पर क्या वो आप हो सकते हैं? अलो? ज्यादा से ज्यादा, आप अपनी इकठा की गई चीज के अपने होने का दावा कर सकते हैं. मैं भी इस पर बहस नहीं करूँगा. एक दिन आएगा. पर आप ये नहीं कह सकते कि ये मैं हूँ. है न? जो आप इकठा करते हैं, वो कभी आप खुद नहीं हो सकते. अगर ये आपके लिए एक जीता जाकता अनुभव बन जाए, कि आपने भोजन और जानकारी के रूप में जो इकठा किया है, आप साफ साफ जान लें, कि ये मैं नहीं हूँ, तब आप मेरी तरह हो जाएंगे. जीवन को बस जीवन की तरह देखने लगेंगे, बिना किसी चीज से प्रभावित हुए, बिना किसी चीज से पहचान जोड़े, बस जीवन. क्या ये सच है, कि मूल रूप से आप बस एक जीवन है? आपने एक शरीर एक त्रित किया, तो हमने आपको आदमी कहा, फिर आपने अपने अंदर कुछ चीज़ें इकठा की, तो हमने आपको ये, वो और सब कुछ कहा, पर मुख्य रूप से क्या आप बस जीवन है? और क्या इस वक्त सबसे महत्वपून है कि आप जीवित हैं? अभी आपके जिन्दगी में सबसे महत्वपून यही है, क्या ऐसा है? हलो? पर दुर्भाग इसे उस पर ध्यान नहीं दिया जा रहा है. आज मैं जो सोच रहा हूँ, वो मेरे जीवित होने से ज्यादा एहम हो गया है. है न? हलो? मेरी छोटी सी भावना मेरे जीवित होने से ज्यादा महत्वपून हो गई है. देखिए, आज सुभा सूरत समय पर निकला. हलो? हाँ? नहीं, आपको लग रहा है कि ठीक है, तो क्या? कुछ समय पहले, टेनेसी में हम एक हेलिकॉप्टर उड़ा रहे थे. वो एक सुंदर गर्म दिन था. तो हमने दर्वाजे खोल दिये, और हम दर्वाजे खोल कर हेलिकॉप्टर उड़ा रहे थे, क्योंकि मौसम अच्छा था. हम उपर गए और अचाना की तेस ठंड लगी. हुआ ये था कि सूरज बादलों के पीछे छिप गया था. इतना ठंडा कि हमारा नियंतरा नहिल गया, हमारे हाथ कंट्रोल पर स्थिर नहीं हो रहे थे, तो हमने नीचे आने का फैसला किया. नीचे आते समय हम यूही चर्चा कर रहे थे, मान लीजे, कल सूरज ना निकले, तो क्या होगा? शायद तीन मेहने में ये होगा, छे मेहने में ये होगा, हम बस अंदाजा लगा रहे थे. फिर वापस आकर मैंने थोड़ा शोद किया. अगर कल सूरज ना निकले, तो अठारा घंटे में इस धर्ती पर जीवन का हर रूप खत्म हो जाएगा. धर्ती की गहराई में कुछ सूक्ष्म जीवों को छोड़ कर, अठारा घंटे में बाकी हर चीज़ खत्म हो जाएगी. अभी अभी मैंने आपको एक शांदार जान कारी थी. आज सुबह सूरत समय पर निकला. इस बात पर कम से कम तालियां तो बजनी चाहिए. शांदार बात है, वो समय पर निकलाया. और प्रित्वी समय पर घूम रही है. आपको नहीं लगता कि ये बढ़िया है. सौर मंडल में कोई दुरगटना नहीं हुई. एक ग्रह दूसरे से नहीं टक रहा है. सब अपने रास्ते चल रहे हैं. पूरे ब्रहमांड में एक भी दुरगटना नहीं. दुनिया में सब कुछ अच्छा चल रहा है. ब्रहमांड में सब कुछ बढ़िया चल रहा है. एक छोटा सा बुरा विचार. आह, पूरा दिन खराब, है ना? समस्या ये है कि हम ये दृष्टी खो चुके हैं कि हम कौन हैं. इस ब्रहमांड में ये सौर मंडल कण की तरह है. आया नहीं? ये एक कण जितना है, कल सुबह अगर पूरा सौर मंडल गायब हो जाए, तो कोई ध्यान नहीं देगा. उस कण में प्रिथवी एक बहुत छोटा कण है. उस सूक्ष्म कण में, लॉस एंजलेस एक उससे भी सूक्ष्म कण है. उसमें आप एक बड़े आदमी है. ये एक गंभीर समस्या है. ये आपका मनोव एग्यानिक नाटक है. चीजों को इस हद तक बढ़ा लेना, जहां आपके खयाल में एक छोटा सा बुरा विचार भी आपकी दुनिया खराब कर सकता है. क्योंकि हम अपने विचारों अपनी भावनाओं से पहचान जोड लेते हैं, बिना ये समझें कि अपनी पसंद के विचार, अपनी पसंद की भावनाएं पैदा करना हमारा विशेश आधिकार है. अगर आप अपनी मर्जी से अपने विचार और अपनी भावनाओं पैदा करेंगे, तो क्या आप किसी इनसान के लिए संभव सबसे बहतर विचार और सबसे बहतर भावनाओं नहीं पैदा करेंगे? हाई या नहीं? फिर आप मानवता के चरम पर काम करेंगे. अभी हमारी अपनी बुद्धि मत्ता हमारे खिलाफ हो गई. हमें किसी बाहरी मदद की जरूरत नहीं है. हम खुद ही खुद को तबाह कर रहे हैं. हाई या नहीं? बैठे हुए, खड़े हुए, गरीब, अमीर, हर तरह का इनसान दुखी है. आप उनसे पूछिए, बचपन, बड़ी समस्या, डाइपर की समस्या, छोटा बच्चा, बड़ी समस्या, खूप शैतानी, किशोर आवस्था, हे भगवान, इतनी सारी समस्या हैं, अधेर उम्र, क्राइसिस, बुढ़ापा, भयंकर, बताईए आपके जीवन का कौन सा समय शांदार है, समस्या कहीं और नहीं है, समस्या बस ये है, कि हम अपने मनोवैग्यानिक नाटक पर काबूख हो चुके हैं, क्योंकि जीवन का अस्तित्वगत नाटक हमारे अनुभव में नहीं है, हमारा मनोवैग्यानिक नाटक सूरज का रास्ता रोकने वाले बादल की तर हम सिर्फ उन विचारों, भामनाओं, आइडियाओं, पूर्वाग रहों और फालतू चीजों का अनुभव करते हैं, जिने हम पैदा करते हैं। स्रिष्टा के स्रिष्टी में रहने की बजाए हम अपनी बनाई हुई तुछ स्रिष्टी में रहते हैं। ये एक बड़ी बात है, मैंने कोई रचना नहीं की, इसलिए मैं यहाँ हूँ, इस दुनिया में।